अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back in my another new video. So दोस्तों, आज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाली हूँ। अगर आपके बाल वाइट हैं और आप भी अपने बालों में कलर यूज़ करते हैं तो यूज़ करने से पहले मेरा ये वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं बहुत काम की टिप बताने वाली हूँ जो शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी और आपको नहीं पता होगा। तो वीडियो ज़रूर देखिए और पूरा देखिए, हो सकता है ये दो टिप आपके बहुत काम आ जाए और आप मेरे को thank you बोलो। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि white hair की प्रॉब्लम तो आजकल बिल्कुल कॉमन हो गई है, सभी को ये प्रॉब्लम है, मोस्ट ऑफ the people जो इस प्रॉब्लम से you know परेशान है। ओके, तो कलर एक ऐसा ऑप्शन है जो लोग इसको यूज़ कर लेते हैं और इजी इजीली बालों को कलर कर देता है, ठीक है। लेकिन हम सबको ये भी पता है कि इसमें केमिकल्स भी होते हैं जो कि हमारी रूट्स को, जड़ों को नुकसान पहुंचाते हैं। और जो हमारे मान लीजिए चार बाल सफ़ेद है तो नेक्स्ट टाइम वो कहीं बारह बाल और सफ़ेद कर देता है। तो इस तरीके से बाल बढ़ते ही जाते हैं, वाइट होते जाते हैं। तो आ, मैं जो आपको टिप बता रही हूँ, अगर आप वो फॉलो करेंगे तो आपके बहुत से बाल वाइट होने से बच जाएंगे और डायरेक्ट आपकी रूट्स पे अटैक भी नहीं होगा। ओके, तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। जो पहली टिप है वो ये है कि जैसे कि हम अक्सर क्या करते हैं कि अपने धुले धुले साफ बालों में कलर अप्लाई करते हैं, तो ऐसा मत करिए। जैसे कि आपने हेयर वॉश किया तो तुरंत कलर अप्लाई मत करिए। जब आप तीन दिन हो जाए, तीन दिन के बाद जब नेक्स्ट हेयर वॉश आपको करना हो तो तीन दिन में जाहिर है बाल थोड़े से गंदे हो जाएंगे, थोड़ी सी डस्ट हो जाएगी। तो बालों में जब डस्ट और थोड़ी सी गंदगी आ जाएगी तो आपको आप फिर उस टाइम पर कलर अप्लाई करिए। उससे क्या होगा कि जो डस्ट और गंदगी है वो आपके रूट्स को प्रोटेक्ट करेगा और इन कलर्स के जो केमिकल्स हैं वो डायरेक्ट आपकी रूट्स को अटैक नहीं करेंगे, आपकी रूट्स और आपके बालों को अटैक नहीं करेंगे, ठीक है। और आपके बाल भी बहुत अच्छे से कलर हो जाएंगे। उसमें ऐसा नहीं है कि गंदे थोड़े से हैं तो बालों में कलर नहीं है, नहीं, कलर बहुत अच्छे से होता है, ठीक है। एक तो ये टिप आप फॉलो करिए, डायरेक्ट साफ और धुले बालों में कलर मत अप्लाई करिए, तीन तीन दिन के बाद अप्लाई करिए। फिर उसके बाद आप अच्छे से, आप चाहे तो शैम्पू करके भी वॉश कर लीजिए। मैं ऐसा ही करती हूँ, शैम्पू करके मैंने वॉश किया, कुछ भी फर्क नहीं पड़ा, कलर बहुत अच्छे से आया, ठीक है। और सेकंड टिप ये है कि जैसे आप अगर आप ब्रश से अपने बालों में कलर अप्लाई करते हो तो सिर्फ ब्रश से करके ही उसको छोड़ नहीं देना है। आपने देखा होगा पार्लर्स में जो हेयर ड्रेसर होते हैं, हेयर एक्सपर्ट होते हैं, वो हाथों में ग्लव्स पहन के और अपने फिंगर टिप से बालों में बहुत अच्छे से कलर लगा के मसाज करके, वो ताकि वो कलर जो है बालों में बहुत अच्छे से चला जाता है और अंदर तक कलर होता है, ठीक है। तो आप ग्लव्स पहन के और अपनी फिंगर टिप का यूज़ करके बालों को थोड़ा सा मसाज करके अच्छे से कलर उसमें जब एब्जॉर्ब हो जाए तो वो बहुत अच्छा कलर देता है बालों में। तो दोस्तों ये थी मेरी दो ऐसी टिप जो कि मैं फॉलो करती हूँ और ट्रस्ट मी आपके बाल ऑलमोस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव और एक महीना तो चलने ही वाले हैं, ठीक है। एक महीना तक आपके बालों में कलर टिकेगा, फिर नेक्स्ट आपको कलर लगाना होगा। ओके, सो I hope कि आपको मेरी ये दो टिप काम आए और आप इसको ज़रूर फॉलो करना और आज ही से स्टॉप कर दीजिए अपने साफ साफ धुले बालों में कलर अप्लाई करना, क्योंकि ये बहुत अटैक करता है डायरेक्ट आपके बालों को, आपकी रूट्स को और वाइट कर देगा। ओके, सो दोस्तों अगर वीडियो मेरी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ऐसे ही और वीडियोज़ और काम की वीडियोज़ के लिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बी हैप्पी, बी हेल्दी, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।